हेलो गाइस जी नमस्कार, मैं पुण्य प्रताप सेन स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel PS mind Masti पर। दोस्तों आज मैं बात करना चाहता हूं मोरो अवस्था। दोस्तों यह जन्म के तत्पश्चात ही यह अवस्था होती है, ठीक है ना, और नवजात शिशुओं की अवस्थाएं हैं ये। तो इस प्रकार से अन्य अवस्थाएं भी होती है, लेकिन मैं इस टॉपिक में ओनली मोरो अवस्था को बता रहा हूँ, नहीं तो रूटिंग अवस्था होती है, बेबेंस की होती है, पकड़ना होती है, फेटल एक्टिविटीज होती है, लेकिन यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं मोरो अवस्था। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है, यदि कभी बहुत ज़्यादा शोर होता है तो क्या होता है, बालक कमर को मोड़ते हुए भुजा को आगे की ओर फेंकता है, फिर अपनी भुजाओं को एक साथ लाता है। तो शिशु के आगे कोई वस्तु लाने पर वह हाथ पैरों से उस वस्तु को पकड़ने की कोशिश करता है। यह क्रिया क्या कहलाती है, मोरो कहलाती है। मतलब दोस्तों इस अवस्था में क्या होता है, बालक कमर को मोड़ते हुए भुजा को आगे की ओर फेंकता है। किसको, कमर को मोड़ते हुए, कमर को मोड़ते हुए किसको, भुजाओं को क्या करता है, आगे की ओर फेंकता है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्रिया किस में होती है, मोरो में होती है। ठीक है, इसके एग्जाम्पल के तौर पे समझ लें कि कोई वस्तु लाने पर जो बालक होता है वो क्या करता है, तुमने देखा होगा कि पैरों से उस वस्तु को पकड़ने लगता है, हाथों से पकड़ने लगता है। तो इस क्रिया को ही हम क्या करते हैं, कहते हैं मोरो कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो क्या होता है कि इस इस क्रिया में बालक अपने पूरे शरीर से वस्तु को पकड़ने की कोशिश करता है। तो यदि आपको ऐसा क्वेश्चन बनता है तो आप समझ जाइए कि यह नवजात शिशुओं की जो अवस्था है उसका नाम क्या है, मोरो अवस्था है। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मोरो अवस्था क्या है। इसको आप नोट कर लें और अपने जहन में भी उतार लें, क्योंकि ये पूछा जाता है। नेक्स्ट टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे बेबेंस की, फिर पर फिर इसके बाद करेंगे रूटिंग। ठीक है दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।